आज की इस क्लास में आज मैं कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों को प्रश्नावली दो के आगे के प्रश्नों को बताऊंगा। तो अगला जो प्रश्न है हमें पढ़ना है, प्रश्न क्रमांक तीन को पढ़ना है। प्रश्न क्रमांक तीन में क्या कहा है, निम्नलिखित समीकरणों को किसी भी विधि से हल कीजिए। अब यहाँ पे कुल आपको छह प्रश्न दिखाई दे रहा होगा, इसमें हर एक में दो दो समीकरण है और इसे किसी भी विधि से हल करने के लिए कहा है। तो एक चीज तो मैं यहाँ पे बता दूं कि यहाँ पे जितने भी प्रश्न है ना वो हर विधि से हल नहीं होगा, ठीक है, हर बार हमें विधि चेंज करना पड़ेगा। तो इसी को मैं आपको समझाऊंगा कि ये कैसे और कौन से विधि से हल होगा, क्योंकि थोड़ा भी डाउट अगर आपके मन में रहेगा कि इसे मैं इस विधि से हल किया और यहाँ पे मैं मैं रुक गया तो आगे कैसे हल होगा और रुकेंगे कहाँ पे ये भी मैं बताऊंगा, क्योंकि ये सारे प्रश्न काफ़ी कॉम्प्लिकेटिव है। चलो मैं बताता हूँ आपको। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं पहला प्रश्न को। पहला प्रश्न देखो यहाँ पे क्या है, x माइनस वाई बराबर माइनस एक, और यहाँ पे क्या दिया हुआ है दूसरा समीकरण तीन एक्स माइनस दो वाई बराबर यहाँ पे बारह दिया हुआ है। आप इसे हल करके देखो, हल करके क्या देखना है हमें, ये चेक करना है पहले कि यहाँ पे दोनों x और y जो है वो कट तो नहीं रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हम विलोपन विधि से चेक करेंगे, लेकिन हल करेंगे प्रतिस्थापन विधि से। देखो अगर मैं इस तीन का यहाँ पे पूरे में गुणा कर दूंगा तो आगे का क्या हो गया, तीन बराबर हो गया, ध्यान देना तीन बराबर हो गया। अब ये तीन तीन कट जाएगा तो ये वाला भी नहीं कटना चाहिए, तो ये तीन हो जाएगा और ये दो हो जाएगा, तीन दो पाँच हो जाएगा, नहीं कटेगा, विलोपन विधि से बन जाएगा। तो साथ ही साथ प्रतिस्थापन विधि से भी ये बन जाएगा। आगे मैं बताऊंगा कि प्रतिस्थापन विधि और विलोपन विधि क्या है, अभी मैं आपको ऐसे ही यहाँ पे बता रहा था। चलो अगर यहाँ पे ये चीज समझ में नहीं आ रहा है तो पहले हम हल करते हैं, और कहीं पे जहाँ पे भी हम रुकेंगे ना वहीं पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आगे ये हल होगा। तो चलो इसे मैं प्रतिस्थापन विधि से हल करता हूँ। तो चलो देखें प्रतिस्थापन विधि, ये प्रतिस्थापन विधि क्या होता है। तो मैं क्या करूंगा, ये समीकरण एक है ना, इसको ले लेता हूं मैं। तो x माइनस वाई बराबर माइनस एक, और ये जो माइनस वाई है ना इसका उस पर प्रतिस्थापन कर देता हूं। तो ये हो गया x, बस यहाँ पे रहेगा, y उस साइड जाके क्या हो जाएगा, माइनस से क्या बन जाएगा, प्लस बन जाएगा। ये चीज मैं अब आपको बार बार बताया हूँ, ठीक है। तो ये हो गया तीसरा समीकरण। हम क्या करेंगे, ये जो तीसरा समीकरण है इसके मान को कहाँ पे रखेंगे, दूसरा समीकरण में, ठीक। दूसरा समीकरण में क्यों रख रहे हैं, पहला में क्यों नहीं रख रहे हैं? तो पहला में हम इसे इसलिए नहीं रख सकते क्योंकि हमने पहला समीकरण को ही लेकर हल किया है। अगर हम पहला में रखेंगे तो फिर से हमें यही मान प्राप्त होगा, x माइनस वाई बराबर माइनस एक फिर से प्राप्त होगा, इसलिए हम इसे पहला में नहीं रख सकते। तो हम कहाँ पे रखेंगे, दूसरा समीकरण में रखेंगे, ठीक है। जो कंफ्यूजन था यहाँ पे थोड़ा बहुत था वो डाउट क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़े, अब समीकरण दूसरा में मान रख देते हैं x का। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो समीकरण दो में x का मान रखने पर, इस तरह से आप लिख लेना। समीकरण दो में मान रखते हैं तो यहाँ पे तीन है, यहाँ पे x है और x की जगह में हमें क्या रखना है, ये मान रखना है। तो माइनस एक प्लस वाई, इसके बाद क्या है, माइनस का चिन्ह लगा है और दो वाई है यहाँ पे, तो ये हो गया दो वाई और बराबर के उस पर क्या है, बारह दिया हुआ है, इस तरह से। आगे इसको हल करो, ये जो तीन है इसका अंदर गुणा कर देंगे तो ये माइनस तीन हो जाएगा, ये प्लस ये भी प्लस प्लस रहेगा और ये हो जाएगा तीन वाई हो जाएगा। फिर यहाँ पे क्या है, माइनस दो वाई बराबर बारह यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे ये वाई वाई है दोनों, तो ये हल हो सकता है, तो हल कर देंगे। और ये जो तीन है ना, ये संख्या में है, तो संख्या और संख्या को हम एक साइड ले जाएंगे। इस तीन को हम किस साइड में ले जाएंगे, इस साइड वाले में। तो ये तीन जो है वो इस साइड आ जाएगा, तो यहाँ पे बारह है और ये इस साइड आके क्या हो जाएगा, माइनस से प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस तीन बन गया। अब यहाँ पे तीन वाई और दो वाई बस बचा है, तीन वाई और दो वाई में देखो एक प्लस से माइनस में क्या हो जाएगा, घट जाएगा, कितना बचेगा, सिर्फ वाई बचेगा। तो यहाँ पे y बराबर इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना प्राप्त हो गया, पंद्रह प्राप्त हो गया। अब इस y के मान को कहाँ पे रखना है हमें, इस y के मान को तो चाहो तो आप समीकरण एक पे रखो, दो में रखो या तीन में, जिसमें भी रखोगे x का मान निकल जाएगा। तो इसका मान हम समीकरण एक में रख देते हैं। तो यहाँ पे लिखो y का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक क्या था, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, x माइनस वाई बराबर माइनस क्या था, एक था ना। अब हम यहाँ पे y का मान रख देते हैं, तो इसका मान है पंद्रह बराबर माइनस एक। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। ये जो माइनस पंद्रह है उसको उस पार ले जाते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस एक और ये हो जाएगा प्लस पंद्रह हो जाएगा। X बराबर इन दोनों को हल करेंगे तो ये प्लस है माइनस घट जाएगा, कितना बचेगा, चौदह। तो यहाँ पे x का मान प्राप्त हुआ चौदह और y का मान कितना प्राप्त हुआ, पंद्रह। अगर x और y के एक एक मान प्राप्त होता है इसे हम कहते हैं अद्वितीय हल। ठीक है, क्या कहेंगे, अद्वितीय हल कहेंगे। सिर्फ x और y के एक एक मान प्राप्त होना क्या कहलाता है, अद्वितीय हल। अगर x और y के बहुत सारे मान प्राप्त होते सेम टू सेम, ठीक है, सेम टू सेम प्राप्त हो रहा है चौदह चौदह इस तरह से, तो क्या होता, वो अनेक हल होते, या फिर अलग अलग भी मान प्राप्त हो रहा है तो क्या होता, अनेक हल होता। तो फिलहाल अभी आप इतना जानो कि यहाँ पे x और y का एक एक मान प्राप्त हुआ है तो ये क्या होगा, अद्वितीय हल होगा। ठीक, यहाँ तक समझ में आ गया। चलो दूसरा देखते हैं आप।
देखो दूसरा प्रश्न क्या दिया हुआ है, x माइनस दो वाई बराबर यहाँ पे पाँच दिया हुआ है और यहाँ पे दिया हुआ है दो एक्स माइनस चार वाई बराबर यहाँ पे छः दिया हुआ है। ठीक है, इसे हल करके देखें तो ये पहला समीकरण, ये दूसरा समीकरण, इस, आ, इसको भी प्रतिस्थापन विधि से हल करते हैं। प्रतिस्थापन विधि से, तो प्रतिस्थापन विधि से इसको भी हल करते हैं। तो हम समीकरण एक का प्रतिस्थापन करेंगे, तो x माइनस दो वाई बराबर ये रहा पाँच। यहाँ पे ये जो दो वाई है उसको इस साइड ले जाएंगे तो यहाँ पे बचेगा क्या, यहाँ पे सिर्फ x बचेगा और यहाँ पे पाँच प्लस दो वाई हो जाएगा। ये प्लस क्यों हुआ, क्योंकि ये इस साइड में माइनस था, दूसरे साइड में आके ये हो जाता है प्लस हो जाता है। समझ में आ गया। ये मिल गया हमें तीसरा समीकरण। इस समीकरण को कहाँ पे रखना है, इसे हमें समीकरण दो में रखना है। क्या इसे हमें समीकरण एक में रखना है? नहीं। क्यों नहीं रखना है? इसलिए नहीं रखना है क्योंकि हमने समीकरण एक को ही तोड़ के इस तरह से बनाया है, तो ये समीकरण एक का ही मान है, इसलिए हम समीकरण एक के मान को कहाँ पे रखेंगे, समीकरण दो में रखेंगे। समीकरण दो में रख देते हैं तो जहाँ पे x रहेगा वहीं पे रखना है हमें। तो ये रहा दो, यहाँ पे x है, x की जगह में क्या आ जाएगा, पाँच प्लस दो वाई आ जाएगा। यहाँ पे देखो क्या है, माइनस चार वाई है और यहाँ पे कितना है, छः है। ठीक है, यहाँ पे कितना है, छः है। आगे हल करो, इस दो का अंदर गुणा कर देते हैं तो पाँच दूनी दस हो गया, प्लस दो दूनी चार वाई हो गया और यहाँ पे माइनस चार वाई बराबर ये रहा छः। इसको इस साइड ले जाते हैं तो ये छः और यहाँ पे जो संख्या में दस, जो संख्या में दस था इस साइड आके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यहाँ पे चार वाई माइनस चार वाई हो जाएगा। यहाँ पे इन दोनों को हल करेंगे इतना प्राप्त होगा, माइनस चार बचेगा और ये देखो ये दोनों कट गया, कितना प्राप्त हुआ, जीरो। क्या यहाँ पे हमारे पास y है? नहीं, y तो जीरो हो गया। तो ये जो मान है ना एग्जिस्ट नहीं करता है। क्या नहीं करता है, एग्जिस्ट नहीं करता है। ठीक है, मतलब इसका कोई हल नहीं है। क्या होगा, इसका कोई हल नहीं है। क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि y जो है यहाँ पे कट गया। देखो y कट गया तो मान ही प्राप्त नहीं कर सकते। हमें मान किसका निकालना है, x और y का। अगर y ही कट गया और y का हम मान नहीं निकाल सकते तो ये मान क्या है, एग्जिस्ट नहीं करेगा। इसका मतलब ये है कि इसका कोई हल नहीं है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कोई हल नहीं है। क्यों नहीं, समझ में आ गया, क्योंकि y ही नहीं है और ना ही x रहेगा। जब y नहीं है तो x ही रह, x तो हो ही नहीं सकता। ध्यान देना ना, क्या नहीं हो सकता, अगर y कट रहा है इसका मतलब यह है कि x भी कट ही जाएगा किसी न किसी कारण से, इसीलिए ये मान एग्जिस्ट नहीं करेगा, इसलिए इसका जो हल है वो कोई हल नहीं है, आपको लिखना है। समझ में आ गया, यही इसका फाइनल आंसर है, इससे आगे ये हल नहीं हो सकता। चलो तीसरा देखें।
तीसरा प्रश्न क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है x प्लस वाई बराबर यहाँ पे छह दिया हुआ है और यहाँ पे x बराबर y प्लस दो दिया हुआ है। इसे हम समीकरण एक मान लेते हैं, लेकिन अभी इसे थोड़ा सा सुधार करने करना बाकी है, तो पहले सुधार लेते हैं। इस y को अंदर ले आते हैं तो x माइनस वाई बराबर ये हो गया दो। अब इसे दूसरा समीकरण मान लेते हैं। समझ में आ गया? हमने यहाँ पे x और y को दोनों को एक साइड में रख लिए हैं, ठीक, इसीलिए हमने यहाँ पे इसे समीकरण दो नहीं माना, इसे हमने समीकरण दो माना है। अब हम क्या करेंगे, इसे भी हम प्रतिस्थापन विधि से हल कर देते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि हर बार आप प्रतिस्थापन विधि से हल करो, लेकिन आपको अच्छे से समझ में आए इसलिए मैं यहाँ पे बार बार प्रतिस्थापन विधि से हल कर रहा हूँ। मैं चाहता तो मैं यहाँ पे वज्रगुणन विधि से हल कर सकता था, आरेख विधि से हल कर सकता था और विलोपन विधि से भी हल कर सकता था। इनमें से सबसे जो कठिन विधि है वो है आलेख विधि है, क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा हल करना पड़ता है। और सबसे सरल विधि है विलोपन विधि। सबसे सरल विधि मैं मानता हूँ विलोपन विधि को। फिर भी मैं यहाँ पे आपको प्रतिस्थापन विधि बता रहा हूँ, क्योंकि प्रतिस्थापन विधि से कई प्रश्न जो है प्रतिस्थापन विधि से बनते हैं, इसलिए। चलो देखें, तो यहाँ पे इसमें प्रतिस्थापन करेंगे, किसका करेंगे, यहाँ पे लिख लो प्रतिस्थापन विधि से। ये जो समीकरण एक है x प्लस वाई बराबर छह, इस y का इस पार पक्षांतर कर देंगे तो ये हो जाएगा x बराबर छह माइनस क्या हो गया, y हो गया। इस y के मान को कहाँ पे रखेंगे, समीकरण दो में। क्या हम इसे समीकरण एक में रख सकते हैं? नहीं रख सकते। आपको पता चल गया क्यों नहीं रख सकते। चलो आगे हल करें। अब इस मान को यहाँ पे रख देते हैं, तो यहाँ पे देखो x है मतलब छह माइनस वाई हो गया, और यहाँ पे पहले से माइनस वाई है बराबर दो। ये जो छह है इसको इस साइड ले आते हैं, तो यहाँ पे बचे क्या माइनस वाई और ये माइनस वाई, ये रहा दो, और छह इस पार आके क्या हो जाएगा माइनस छह हो जाएगा। क्यों माइनस होगा, क्योंकि ये प्लस में था और ये दोनों जुड़ जाएगा तो माइनस दो वाई हो जाएगा, और ये दोनों ये प्लस माइनस घट के कितना प्राप्त होगा, माइनस चार प्राप्त होगा। देखो इसमें भी माइनस इसमें भी माइनस, दोनों में माइनस है तो कट जाएगा, तो क्या बचेगा दो वाई बराबर चार बस बचेगा। अब यहाँ पे चार है और यहाँ पे दो वाई इसके साथ गुणा है, तो यहाँ पे वाई बस को रखते हैं, दो को इस साइड ले आते हैं, तो ये क्या होगा गुणा के रूप में, इसलिए ये तिरिया गुणा के रूप में नीचे आएगा। सिर्फ गुणा के रूप में होने के कारण क्या हुआ, दो जो है वाई के साथ गुणा के रूप में, इसीलिए यहाँ पे नीचे में आया है। अगर ये गुणा के रूप में नहीं होता, नहीं भाग के रूप में होता, तो इस प्रकार से प्रक्रिया नहीं होता। जैसे जोड़ने घटाने में क्या करते हैं, जब हम इसको इस साइड से उस साइड ले जाते हैं तो माइनस होता है ना, ऐसे ही होता। लेकिन यहाँ पे ये दोनों गुणा में है, इसलिए यहाँ पे भाग के रूप में नीचे आ जाएगा, इसे भाग करेगा चार को। चलो आगे हल करो। अब y बराबर दो एकम दो दूनी, दो बार में इसे भाग कर रहा है दो जो है, तो y का मान कितना प्राप्त हो गया, दो प्राप्त हो गया। अब इस y के मान को कहाँ पे रखेंगे, आप y के मान को चाहे तो समीकरण एक में रख सकते हैं, चाहे तो आप समीकरण दो जिनमें भी रखना है आप रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे समीकरण एक में रख लेता हूँ। तो यहाँ पे लिखो y का मान समीकरण एक में रखने पर समीकरण एक क्या है, तो देखो x प्लस वाई बराबर छः था ना, तो इसमें हम रख देते हैं। तो ये x और y का मान कितना है, दो आया है और बराबर यहाँ पे छः है। यहाँ पे x इस दो को उस साइड ले जाते हैं तो छः माइनस कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो x का मान कितना प्राप्त हुआ, चार। तो देखो x और y दोनों के मान निकल गए और दोनों के एक एक मान प्राप्त हुए, इसका मतलब क्या है, अद्वितीय हल है। ठीक है, क्या है, अद्वितीय हल। अब आगे के जो प्रश्न है ना वो आसान नहीं है, आगे के जो प्रश्न है उसको बनाने का जो तरीका है वो बहुत ही अलग है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे बनाना है, क्योंकि इस तरह से तो अब नहीं बनेगा। ठीक है, बनाने के जो तरीके वो पूरा चेंज हो जाएगा, तो उसी विधि से हम बनाएंगे जैसा यहाँ पे ये बन सकता है। तो चौथा प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न क्या है, यहाँ पे देखो पाँच एक्स माइनस आठ वाई है बराबर माइनस एक है, और इसे हम पहला समीकरण मान लेते हैं। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है तीन एक्स माइनस चौबीस अपान यहाँ पे पाँच है और ये y प्लस तीन अपान पाँच बराबर जीरो, इसे हम दूसरा समीकरण मान लेते हैं। इसमें थोड़ा सा और चेंजेस करना है। यहाँ पे जो हर है ना इसे हमें हटाना है। तो हटाने का तरीका क्या है कि अगर हमें इसे हर को हटाना है तो अंश में हम पाँच का क्या दे देंगे, क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। पाँच का गुणा कर दो, ये हो गया पाँच या पंद्रह एक्स हो गया, ये माइनस ये चौबीस वाई, इसके साथ भी गुणा करेंगे तो पाँच का गुणा हो जाएगा, नीचे में क्या था, पाँच था, फिर ये प्लस तीन गुणित पाँच, क्योंकि पाँच का गुणा करें तो इसके साथ भी गुणा होगा, और नीचे में क्या है, पाँच है, और जीरो के साथ भी पाँच का गुणा होगा यहाँ पे। तो देखो ऊपर के सभी मानों के साथ पाँच का गुणा हो गया, तो ये पाँच ये पंद्रह बच गया, यहाँ पे पाँच का गुणा, ये भी पाँच का गुणा, यहाँ भी पाँच का गुणा। अब यहाँ पे देखो ये दोनों पाँच पाँच कट गए, ये दोनों पाँच पाँच कट गया, तो हमारे पास बचा क्या, यहाँ पे बचा पंद्रह एक्स बचा माइनस चौबीस वाई प्लस तीन बराबर जीरो। इसे हम तीसरा समीकरण नाम दे देते हैं। अब ये जो प्रश्न है ना, अभी हमने जैसा बनाया ना उस तरह से ये नहीं बनेगा, इसके जो तरीके हैं वो चेंज हो रहा है। क्यों चेंज हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो मान है वो क्या है, एग्जिस्ट नहीं, एग्जिस्ट ये भी नहीं करेगा, इसीलिए हम क्या करेंगे, इसके जो तरीके हैं वो अलग तरीके से इसे हल करेंगे। यहाँ पे कोई हल नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा अनेक हल। क्यों आ रहा है तो मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कितना है, पंद्रह है, यहाँ पे चौबीस है, तीन है। ठीक है, इसको अगर मैं इस साइड ले आता हूँ, चलो अभी थोड़ा सा इसे और हल कर लेते हैं। पंद्रह एक्स माइनस चौबीस वाई और इस साइड में ले आते हैं तो ये माइनस तीन हो जाएगा। इसको समीकरण तीन ना देके मैं क्या करूँगा, इसको समीकरण तीन दे देता हूँ। ठीक है, अब ये इसे मैं समीकरण तीन दे देता हूँ। यहाँ पे देखो ये पाँच है और ये पंद्रह है, कितना है, पाँच और पंद्रह। अगर मैं तीन का यहाँ पे गुणा कर दूं तो ये कितना बन जाएगा, पंद्रह, ये भी पंद्रह एक्स। इसके बाद तीन का गुणा इसके साथ होगा चौबीस, यहाँ भी देखो चौबीस बन रहा है। फिर यहाँ पे तीन का गुणा हुआ तो ये तीन माइनस तीन हो गया, यहाँ भी पहले से माइनस तीन है। इसका मतलब क्या है कि दोनों एकदम सेम टू सेम प्राप्त हो रहा है। क्या प्राप्त हो रहा है, सेम टू सेम प्राप्त हो रहा है। तो इसके अनेक हल होंगे। तो इसका जो तरीका है ना वो पूरा का पूरा आप क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे समीकरण एक को लेंगे और समीकरण तीन को लेंगे। तो यहाँ पे आप लिख लो समीकरण एक और तीन से हम ए वन ए टू वाला तरीका उपयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों मान जो है ना बहुत ही सेम है भाई, सेम टू सेम के लिए हम वही तरीका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ए वन का मान क्या रहेगा, पाँच निकलेगा, बी वन का मान आठ निकलेगा और सी वन का मान माइनस एक निकलेगा। अब ये कैसे होगा तो देखो मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे ये ए वन हो गया, ठीक है, ए वन हो गया। अब ए वन में देखो जो चर राशि उसको छोड़ देना है, तो चर क्या है, एक्स है, इसको छोड़ोगे तो क्या दिखाई दे रहा है, पाँच, ठीक है, ये गायब हो गया मान लो, तो कितना दिखाई दे रहा है, पाँच। तो ए वन का मान प्राप्त हो गया पाँच। इसी तरह से देखो अगर मैं वाई को गायब करता हूँ तो बी वन का मान क्या निकलेगा, माइनस आठ, तो यहाँ पे आ जाएगा बी वन का मान माइनस आठ आ जाएगा। इसी तरह से देखो यहाँ पे सी वन का भी निकाल लेते हैं। तो सी वन का देखो यहाँ पे कोई भी चर राशि नहीं थी, इसे हमें छुपाने की जरूरत नहीं है, तो संख्या में दिया है तो हम पूरा संख्या को क्या कर लेंगे, लिख लेंगे। यहाँ तक समझ में आया। अब ए टू का मान निकालते हैं, तो ए टू के मान निकालने का तरीका भी वही है। देखो यहाँ पे हम एक्स को छुपा दिए तो कितना आया, पंद्रह आया। यहाँ पे देखो वाई को मैं छुपा देता हूँ तो बी टू का मान कितना प्राप्त होगा, माइनस चौबीस प्राप्त होगा, और सी टू का मान कितना प्राप्त होगा, माइनस तीन प्राप्त होगा। अब हम A one upon A two का भाग दे देते हैं। ए वन देखो ये A one upon A two का भाग हो जाएगा, B one upon B two का भाग हो जाएगा, C one upon C two का भाग हो जाएगा। A one upon A two का भाग करने पर पाँच अपान पंद्रह आ गया। B one upon B two का भाग करने पर आठ अपान ये माइनस आठ है और ये चौबीस है। इसी तरह से C one upon C two का भाग करेंगे तो माइनस एक और ये माइनस तीन। इस तरह से देखो जो जो कटा उसको कटा देते हैं। A one upon A two बराबर पाँच एकम पाँच दिया, एक तीन यहाँ पे प्राप्त हो गया। B one upon B two बराबर देखो पहले तो ये दोनों प्लस माइनस माइनस कट गया, अब बचा क्या आठ और चौबीस, तो आठ एकम आठ दिया, आठ एकम और आठ दिया, यहाँ भी प्राप्त हो गया। C one upon C two यहाँ पे माइनस माइनस दोनों कट जाएगा प्लस में आएगा तो वन अपान तीन। अब देखो यहाँ भी वन अपान तीन, यहाँ भी वन अपान तीन और यहाँ भी वन अपान तीन, मतलब ए वन ए टू का मान भी वन अपान तीन आया, B one upon B two का मान भी वन अपान तीन और C one upon C two का मान भी वन अपान तीन आया है। तो इसका मतलब क्या है कि इसका मतलब ये है कि इसके बहुत सारे हल होंगे, बहुत सारे। इसे हम कहते हैं अनंत हल कहते हैं, ठीक है, अनंत अनेक हल कहेंगे या फिर हम संपाती हल कहेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ संपाती हल लिख लेता हूँ, ठीक है। तो दोनों रेखाएं रेखाएं संपाती है, अतः अनंत अनेक हल होंगे। ठीक, समझ में आ गया क्यों अनंत अनेक हल होंगे, क्योंकि यहाँ पे A one A two B one B two C one C two तीनों के मान क्या प्राप्त हो रहा है, वन अपान तीन वन अपान तीन वन अपान तीन प्राप्त हो रहा है। इसका मतलब इसका क्या है, बहुत सारे हल होंगे। समझ में आ गया। चलो आगे देखें। देखो अब जो पांचवा प्रश्न है उसको भी देख लेते हैं। तो पांचवा प्रश्न कैसे बनेगा, यहाँ पे जो पांचवा प्रश्न है वो है तीन एक्स माइनस चार वाई माइनस एक बराबर जीरो। इसको भी थोड़ा सा हल कर लेते हैं। तो तीन एक्स माइनस चार वाई, इसे एक कोस पार ले जाना है तो ये प्लस में हो जाएगा, इसे हम समीकरण एक नाम दे देते हैं। इसी तरह से यहाँ पे दिया हुआ है दो एक्स माइनस आठ अपान तीन वाई प्लस पाँच दिया हुआ है, और ये जो पाँच है उसको इस साइड ले जाएंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले इसे थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। ठीक है, तो ये जो तीन है ना यहाँ पे हर में, इसे हमें हटाना है। तो हटाने का क्या तरीका है कि हम अंश में तीन का गुणा कर दें। तो अंश में तीन का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः एक्स हो जाएगा, फिर माइनस आठ तिया चौबीस वाई हो जाएगा, या फिर हम इसे लिखें आठ वाई गुणित तीन, क्योंकि तीन को हमें इसके साथ कटाना है तो हम पूरा गुणा गुणा ना करके इस तरह से कर लेते हैं, प्लस पाँच गुणित तीन, यहाँ पे हो गया छः एक्स, ये तीन ये तीन कट गया, माइनस आठ वाई आया, और यहाँ पे पाँच तिया पंद्रह, ये जो पंद्रह है उसको उस साइड ले जाते हैं तो यहाँ पे बचेगा छः एक्स माइनस आठ वाई बराबर यहाँ पे हो जाएगा माइनस पंद्रह। इसे हम दूसरा समीकरण दे देते हैं। ठीक है, इस तरह से। चलो अब क्या करेंगे, अब यहाँ भी समीकरण एक और दो को उसी तरह से हल करेंगे जब जैसे हमने अभी चौथा को हल किया है, तो वैसे ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखो समीकरण एक और दो से, समीकरण एक से देखो ए वन का मान क्या आएगा, तो समीकरण एक से ए वन का मान यहाँ पे अगर इस एक्स को मैं छुपा देता हूँ क्या बच रहा है, तीन दिखाई दे रहा है हमें, तो मतलब यहाँ पे तीन आ जाएगा। बी वन का मान क्या रहेगा, तो देखो क्या दिखाई दे रहा है, माइनस चार, तो यहाँ पे आ गया माइनस चार। और सी वन का मान कितना होगा, यहाँ पे देखो एक, ये एक जो है संख्या में है, चर राशि होता तो इसे भी हम छुपाते हैं, लेकिन ये संख्या में है। इसी तरह से ए टू का मान देखो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा। बी टू का मान देखो तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस आठ आ जाएगा। और सी टू का मान देखो तो यहाँ पे क्या है, माइनस पंद्रह है, तो ये आ गया माइनस पंद्रह। यहाँ पे ए वन अपान इन दोनों को देखो, सभी को क्या कर देना, भाग देना है। A one upon A two बराबर तीन अपान छः, B one upon B two बराबर माइनस चार अपान ये माइनस आठ, C one upon C two बराबर वन अपान माइनस पंद्रह। यहाँ पे तीन एकम तीन दूनी कट गया तो A one upon A two का मान यहाँ पे प्राप्त हुआ वन अपान टू प्राप्त हुआ। B one upon B two बराबर यहाँ पे ये दोनों माइनस में इसमें कट गया तो यहाँ पे बचा क्या चार और आठ, चार एकम चार दूनी, ये भी कट गया एक और दो से, तो वन अपान टू यहाँ भी प्राप्त हो गया। ये C one upon C two बराबर वन अपान माइनस पंद्रह यहाँ पे आ रहा है। अब देखो ये दोनों मान बस क्या है, बराबर है, मतलब ए वन ए टू बराबर है, A one upon A two B one upon B two बराबर, लेकिन C one upon C two बराबर नहीं है, तो ये भी क्या होगा, इसका भी कोई हल नहीं होगा। क्या होगा, कोई हल नहीं होगा। तो यहाँ पे आप इसे इस तरह से बता सकते हैं कि A one upon A two बराबर है B one upon B two के, लेकिन ये दोनों के बराबर C one upon C two नहीं है। अतः इसका हल क्या होगा, इसका हल जो है, इसके प्रकार जो है वो कोई हल नहीं है होगा। ठीक है, क्या होगा, कोई हल नहीं होगा। ठीक, समझ में आ गया, कोई हल नहीं है। चलो आगे देखें नेक्स्ट प्रश्न। इसके बाद देखो छठवां प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न कैसे बनेगा, तो यहाँ पे x प्लस दो वाई बराबर आठ, दो एक्स प्लस चार वाई बराबर सोलह यहाँ पे दिया हुआ है। इसे हम समीकरण एक मानते हैं और इसे हम समीकरण दो मान लेते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखो कुछ हमें करने की जरूरत नहीं, हम डायरेक्ट यहाँ पे ए वन ए टू का मान निकाल सकते हैं, तो निकाल लेते हैं। ए वन बराबर यहाँ पे कितना प्राप्त हुआ एक, बी वन बराबर यहाँ पे कितना प्राप्त हुआ दो, और सी वन बराबर यहाँ पे कितना प्राप्त हुआ ये देखो आठ। ठीक है, ये संख्या हम इसलिए डायरेक्ट इसे उतार लेते हैं। इसी तरह से ए टू बराबर देखो एक्स को मैं छुपाता हूँ कितना बचा दो, बी टू बराबर वाई को छुपाता हूँ कितना बचेगा चार, और सी टू बराबर यहाँ पे कितना बचेगा सोलह। ठीक है, अब इन सभी को भाग दे देते हैं, तो ये A one upon A two का भाग दे रहे हैं और यहाँ पे है वन अपान टू है, और B one upon B two को भाग देंगे तो यहाँ पे दो अपान चार है, और C one upon C two को भाग देंगे तो यहाँ पे है आठ अपान सोलह है। जो जो कटा उसको कटा देते हैं, तो one upon A one upon A two one upon two रहेगा, ये नहीं कट रहा है, और B one upon B two, तो देखो यहाँ पे ये दोनों कट रहा है, दो एकम दो दूनी, तो एक दो से कट गया ये भी। C one upon C two यहाँ पे देखो आठ एकम आठ दूनी सोलह, एक दो से ये भी कट गया। तो यहाँ पे देखो तीनों का जो मान है वो क्या है, तीनों का मान देखो one upon two, one upon two, one upon two है। इसका मतलब क्या है कि ये दोनों संपाती है, संपाती इसका मतलब क्या है कि इनके अनेक हल होंगे। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं अनेक हल होंगे, ठीक है। इनके जो प्रकार है ना हल करने का वो क्या होगा, अनेक हल होगा। अगर A one A two, A one A two B one B two C one C two तीनों बराबर है तो क्या होंगे, अनेक हल होंगे। इससे पहले वाले में देखो क्या हुआ था, इससे पहले वाले में यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हुआ था, A one upon A two B one upon B two, ये दोनों तो बराबर थे लेकिन ये तीसरा जो है वो बराबर नहीं था, तो इसका कोई हल नहीं है। अब यहाँ पे एक और विधि बता देता हूं मैं, A one upon A two, ठीक है, B one upon B two, C one upon C two. तो यहाँ पे क्या है, अगर यही पहले वाला ही बराबर ना हो इन दोनों के, तो इसे हम कहते हैं अद्वितीय हल। मतलब ये तीनों जो मान है ना अलग अलग आ रहा है, तीनों मान बराबर नहीं रहता है, तो इसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं, अद्वितीय हल, अद्वितीय हल, हल कहते हैं। आगे मैं इसको बताऊंगा, ठीक है, बारीकी से बताऊंगा इसके बारे में। तो अभी के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको चौथा प्रश्न के बारे में बताऊंगा। चौथा प्रश्न को मैं कुछ विधियों से हल करूंगा, जैसे कि ग्राफ विधि है, वज्रगुणन विधि है, आलेख विधि है, मतलब वही आलेख विधि है, विलोपन विधि है, और एक है प्रतिस्थापन विधि। तो इन विधियों के माध्यम से मैं उन प्रश्नों को हल करके बताऊंगा कि उसे कैसे बनाया जाता है। अभी आपने जितना सीखा ये काफ़ी है, और थोड़ा सा ये टफ था क्वेश्चन, तो इसके जो तरीके हैं वो समय समय पे चेंज करना पड़ रहा था। मैं नहीं चाहते भी, मुझे नहीं चाहते हुए भी इसके जो तरीके हैं ना उसे मुझे चेंज करना पड़ा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा।